अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा aap ki adalat rajat sharma के साथ।
नमस्कार, thank you, thank you very much. Aap ki adalat में आज हमारे मेहमान हैं एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने इस्लामिक स्कॉलर के तौर पर पूरी दुनिया में नाम कमाया है, जिन्होंने एजुकेशन की फील्ड में ज़बरदस्त काम किया है, जिन्होंने मुसलमानों की भलाई के लिए बहुत अच्छे काम किए हैं। ये अपनी बात बड़े तरीके से कहते हैं, कायदे से कहते हैं, ये झगड़े बढ़ाने में नहीं सुलझाने में यकीन करते हैं। प्लीज welcome maulana mahmood madani. और aap ki adalat में अब मैं आमंत्रित कर रहा हूं हमारे आज के जज को। हमारे आज के जज बहुत खास हैं, वो वाकई में इलाहाबाद हाई कोर्ट में जज रह चुके हैं, जस्टिस जकीउल्लाह खान।
कार्रवाई शुरू की जाए।
तो आइए शुरू करते हैं आज का मुकदमा। aap ki adalat में पहला इल्जाम maulana mahmood madani.
aap ki adalat में jamiat ulema-e-hind के प्रेसिडेंट maulana mahmood madani पर इल्जाम है कि इनकी सोच दकियानूसी है।
मौलाना साहब, ये बात सही है कि jamiat ulema-e-hind 105 साल पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है, इसका मतलब ये नहीं कि सोच भी 100 साल पुरानी होनी चाहिए। और आज के जो नौजवान हैं वो शिकायत करते हैं, वो कहते हैं कि जब हम देवबंद में जाते हैं तो नए ज़माने से दूर रखा जाता है, जैसे लड़कियों को रील्स नहीं बनाने दी जाती।
<laughs> तो आप लड़कियों को रील बनाने की वकालत करते हैं?
हाँ, मैं तो चाहता हूँ रील्स बनाएं और इंस्टाग्राम पर पोस्ट करें।
<laughs> ऐसा है, कोई भी इंस्टीट्यूशन हो उसका एक उद्देश्य होता है। इसकी मिसालें बहुत सारे मेन स्ट्रीम एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में आपको मिलेंगी, जहां मोबाइल रखने पर और यूनिफॉर्म पर और इस तरह की कई चीज़ों पर पाबंदियां हैं। ये सिर्फ दारुल उलूम देवबंद के साथ नहीं है, बल्कि जब एक ख़ास इन्वायरमेंट क्रिएट करना है जहां पढ़ने पढ़ाने के अलावा डिस्ट्रक्शन वाली चीज़ों से बचाना है, इसको तो आप मानेंगे कि मॉडर्न ज़माने की चैलेंजिंग चीज़ों में से एक चीज़ मोबाइल का मिसयूज़ है।
या ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ करना, इस्तेमाल करना है। ये प्रॉब्लम सिर्फ इंडिया की नहीं है बल्कि ग्लो ग्लोबल फिनोमेना हो गया है। इसकी वजह से कई तरह की नई बीमारियां पैदा हुई हैं, उनको नया नया नाम दिया जा रहा है। ऐसे में पढ़ने वाले बच्चे बच्चों को जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, उनको डिस्ट्रक्शन वाली चीज़ों से बचाया जाता है, सब जगह बचाया जाता है। मैं आपको ऐसी पूरी लिस्ट दे दूंगा।
चलिए मैं आपकी बात मान लेता हूँ कि मोबाइल का इस्तेमाल करने से जो स्टूडेंट्स हैं उनको नुकसान होता है, लेकिन लड़कियां कार चलाएं, मोटर बाइक चलाएं, इस पर क्यों पाबंदी है?
कहाँ पाबंदी है इसके ऊपर? सब चला रहे हैं, कौन रोक रहा है?
अरे नहीं, देखिए साहब, ये दारुल उलूम की जो वेबसाइट है उस पर सवाल पूछा गया, एक बच्ची ने सवाल पूछा उलेमा से कि क्या मैं मोटर बाइक चलाऊं, कार चलाऊं तो ठीक है?
हाँ,
उन्होंने कहा नहीं, ये इस्लाम में नाजायज़ है।
अब ये तो वही बताएंगे कि वो लिखने वाले ने क्या लिखा और कब का लिखा हुआ है, किस कॉन्टेक्स्ट में सवाल किया गया है।
देखिए ये दारुल उलूम की जो वेबसाइट है ये उसका प्रिंट आउट है।
हाँ, असल में ये <clears throat> मेरा डिपार्टमेंट नहीं है, तो उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट में, फतवे का भी इसका बहुत ताल्लुक़ होता है कि सवाल करने वाला, सवाल करने वाली, सवाल करने का का अंदाज़ क्या है, उसके हिसाब से जवाब आते हैं।
नहीं, सवाल सवाल तो उनका बड़ा सीधा सा था कि मैं
नहीं, पता नहीं सीधा सा है या नहीं, <laughs> क्योंकि आपका सवाल भी बड़ा सीधा सा है, तो इसलिए <laughs> सर
नहीं, उन्होंने लिखे, इसमें लिखा है is riding a bike or a car unlawful for female according to Sharia.
मैं इसको नहीं कह सकता। और मुझे लगता है कि इसको अगर ठीक से सवाल किया जाएगा तो इसका जवाब डिफरेंटली आएगा। जी हाँ,
अब इसको ठीक से कैसे पूछेंगे बता दीजिए।
हर चीज़ की एक हुदूद होती हैं, अगर वो हुदूद में रह कर के आ, किया जा रहा है तो वही चीज़ अलाउ हो जाएगी।
अब जैसे उन्होंने पूछा कि मैं आईब्रोज बनाती हूँ तो ये ठीक है? कहा नहीं साहब, इस्लाम में हराम है।
अब पता नहीं आपने इतना पुराना पुराना कहाँ कहाँ से क्या क्या चीज़ निकाली है।
नहीं, ये तो अभी ताज़ा ताज़ा वेबसाइट से मैंने निकाला है।
हाँ
जो हमारे यंग लड़के लड़कियां हैं वो ये सब सवाल पूछते हैं कि इस्लाम में
हाँ, पूछना भी चाहिए। जो नए नए इश्यूज खड़े हो रहे हैं लोगों को, नई नई चीज़ें आ रही हैं ज़माने में यूज़ करने वाली, मेकअप के लिए हो।
जी। अब उसमें ये भी पूछा उन्होंने कि फेशियल कराना, टैटू बनाना, ये भी हराम है, नाजायज़ है इस्लाम में।
हाँ, टैटू बनाने के बारे में तो मैं जानता हूँ कि इसको नाजायज़ माना गया है, क्योंकि उस ज़माने में भी बनाया जाता था, तो उसको वो तो क्लियर है बिल्कुल, उसमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन बाकी उस सवाल करने वाले के सवाल पर होगा क्या क्या चीज़ हो सकती है, किस तरह हो सकती है।
अब एक मौलाना ने तो जिस शादी में डीजे बज रहा था वो निकाह कराने से मना कर दिया।
हाँ हाँ, वो न हाँ हाँ बिल्कुल, मैं हम तो ये फ़ैसला कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि जिस शादी में डीजे होगा जिस शादी में ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा किया जाएगा, जिस शादी में ज़रूरत से ज़्यादा रोशनी करी जाएगी, जिस शादी में इन्वायरमेंट का ध्यान नहीं रखा जाएगा, जिस शादी में गरीब की गुर्बत का मजाक उड़ाया जाएगा, उस शादी को हम होने नहीं देंगे। हम, हमारा बस चले तो हम होने नहीं देंगे। हम तो सरकार से भी कहते हैं कानून बनना चाहिए। ये क्या मजाक बना रखा है कि शादियों को बिग फेट वेडिंग्स कर रहे हैं और गरीब का मजाक उड़ रहा है, गरीब को पीने का ठीक ठाक पानी नहीं मिल रहा है। आप शादियां इतने आ, आ, हम लोग उर्दू में कहते हैं तुझको एहतशाम के साथ इतना इतना सजा सजा के करते हैं। आप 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 गरीबों के बारे में कोई सिंसियरिटी नहीं है आपके पास। आप कैसा मुल्क बनाना चाहते हैं, कैसी दुनिया चलाना चाहते हैं, आप इन्वायरमेंट का ध्यान नहीं कर रहे हैं।
अब कोई अप, कोई अपना निकाह कैसे करता है, शादी कैसे करता है, ये बताने वाले आप कौन हैं?
ये सोसाइटी का मामला है, ये सोसाइटी का मामला है, सारी सोसाइटी को करना चाहिए मिलकर। हमें हमें और आपको मिलकर करना चाहिए। ये सोसाइटी को गलत रास्ते पे नहीं जाने देंगे, गरीब की गरीब की गुर्बत का मजाक नहीं उड़ाने देंगे किसी को, मुल्क को, देश को, समाज को गलत रास्ते पे नहीं जाने देना चाहिए। सब लोगों को ठीक से बैठ के इस पे चिंता करनी चाहिए।
तो इसका मतलब है कि जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है वो भी लग जाना चाहिए, ठीक है,
इससे क्या मुराद है आपकी?
क्योंकि उसमें यही तो है कि भाई शादियां सबकी एक तरीके से हो।
एक तरीके से क्या मुराद है? यही यही तो प्रॉब्लम है। अगर सबके लिए एक तरीके से होने लगे तो इसका कोई एक वाइट पेपर आना चाहिए, डिस्कशन होना चाहिए। अच्छी बात है कि अच्छी चीज़ें लागू हों, लेकिन कोई कोई इसके बारे में कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं है। कहते हैं कि एक होना चाहिए। अब जब एक होने की बात करेंगे उसको कौन डिनाई करेगा? लेकिन वो एक जो ला रहे हैं वो एक तो नहीं ला रहे हैं। कैसे लाएंगे, किस फॉर्मेट में लाएंगे, इस पर डिस्कशन तो ज़रूर होना चाहिए।
नहीं, अब उसमें ये तो नहीं कहा गया कि जिसको निकाह करना है उसको फेरे लगाने पड़ेंगे,
हाँ तो ठीक है, उसमें क्या प्रॉब्लम है? अभी इंडिया में हो क्या रहा है, इंडिया में क्या दुनिया की प्रॉब्लम आ, आ गई है। ये एक कॉमन फिनोमेना हो गया है कि आपकी हैसियत है पचास हज़ार रुपये खर्च करने की, आप दिखावे के चक्कर में बीस लाख रुपए खर्च कर पैसा जमा करना शुरू करते हैं इसी बात के लिए। भैया वो पैसा आप खर्च कीजिए बच्चों की एजुकेशन के ऊपर, तालीम के ऊपर खर्च कीजिए। वो एक दिन के लिए कि वो कहते हैं ना, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है, तो ये तो तमाशा बना लिया है।
फिर अंधेरी रात। देखिए, आज के ज़माने में जो शादियां होती हैं, मुझे मालूम नहीं कितना आप वाकिफ़ है उनसे, वो सारी की सारी कैमरे के लिए होती हैं।
बताइए
वरमाला भी तीन चार बार रीटेक हो जाते हैं
बताइए,
और जो उनकी शान शौकत है उसी से नज़र आती है।
ये एक होड़ लग गई है दिखावे की। तो मेरी मेरे यहाँ की शादी मैं मैंने दस लाख रुपए खर्च कर दिए, मेरे पड़ोस में जो बंदा है वो भी उसी के बराबरी आने के लिए वो भी दस लाख रुपए खर्च करता है और उसके लिए उसे कितना अपनी सत्यानाश कराना पड़ता है। तो ये तो ये तो बड़ी दुश्मनी है समाज के साथ, समाज को, समाज के लोगों को, आप जैसे लोगों को, बड़े लोगों को।
देखिए, आप जो बात कह रहे हैं वो अच्छी बात कह रहे हैं कि खर्चे वाली बात, लेकिन ये तो नहीं कि इस्लाम में जैसे लड़कियों के लिए आईब्रोज बनाने पर पाबंदी है, कार चलाने पर पाबंदी है, उनके शादी में म्यूज़िक पर भी पाबंदी है।
तो ये मैं यही
ये सवाल म्यूज़िक का है।
नहीं नहीं, सवाल म्यूज़िक का भी है, तो म्यूज़िक के बारे में तो एक ओपिनियन है बनी हुई पहले से, तो वो हम लोग उस ओपिनियन से बाहर क्यों जाएंगे, क्यों जाएंगे, वो हमें तो कहना पड़ेगा। अब आप आधुनिक हो जाएं, उसके लिए आपका मेयार एक है, मेरा मेयार कुछ दूसरा है आधुनिक होने के लिए। मेरे नज़दीक आधुनिक होने का मतलब यह है कि हम आपके बारे में, आपकी चिंताओं के बारे में, आपसे मुराद हमारा पड़ोस है, हमारा सराउंडिंग है, हमारा मुल्क है, हमारा देश है, सेंसिटिविटीज़ के बारे में हम ज़्यादा जागरूक हो जाएं। आधुनिक होने का मतलब यह है कि हम पानी बचाने के बारे में ज़्यादा जागरूक हो जाएं, पानी को गंदा होने से अपनी नदियों को बचाने के लिए जागरूक हो जाएं, हम प्लांटेशन करने के बारे में जागरूक हो जाएं, हम चिड़ियों के बारे में जागरूक हो जाएं, हम तितलियों के बारे में जागरूक हो जाएं। मेरे नज़दीक ये है।
लेकिन देश की बेटियों के प्रति भी तो जागरूक हो जाएं।
हाँ, देश की बेटियों को,
देखिए ना
देश की बेटियों को बराबर की हिस्सेदारी होनी चाहिए, देश की बेटियों को, अपनी बेटियों को बराबर की हिस्सेदारी होनी चाहिए, बराबर का मौका मिलना चाहिए, उनका सम्मान होना चाहिए, अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए, उसको बाजार की चीज मत बनाना चाहिए।
मौलाना साहब, अगर ये मैं देखिए देखिए ये जो मैं फतवे देखूं, वो कार नहीं चला सकती, मोटर बाइक नहीं चला सकती, आईब्रोज नहीं बना सकती, मेकअप नहीं कर सकती, सारी पाबंदियां लड़कियों के लिए, लड़कों के लिए कुछ नहीं।
लड़कों के लिए भी है, बिल्कुल है, लड़कों के लिए भी है।
क्या पाबंदी है लड़कों के लिए?
लड़कों के लिए बहुत सारी पाबंदियां हैं इसी तरह की।
एक दो बता दीजिए मुझे।
भाई यही हम मोबाइल नहीं रख सकते अगर आप इंस्टीट्यूट में रहेंगे,
वो तो दोनों के लिए है।
सबके लिए है, लड़कों के लिए भी है, और बहुत सारी हैं ऐसी मिसालें, कितनी बताऊंगा मैं यहाँ। आप तो क्योंकि फतवा लेके पकड़ के बैठ गए हैं, तो अब वो क्योंकि वो
अब ये तो मुझे जो दारुल उलूम की वेबसाइट है उससे यही फतवे मिले और सारे फतवे लड़कियों के लिए हैं।
हाँ नहीं नहीं, वो आपने सेलेक्ट करके ढूंढ के निकाले <laughs> तो ये सेलेक्टिव है।
आइए पब्लिक में से सवाल पूछ रहे थे जनता से।
कहा जाता है जन्नत जाओगे तो हूरें मिलेंगी, क्या ये वाकई सच है कि बस कहने की बात है?
देखिए, जब कोई एक सिस्टम समाज का डेवलप किया जा रहा है तो उसमें दोनों बातें होती हैं, सज़ा भी होती है, इनाम भी होता है। तो कहीं इनाम का तज़किरा होगा ज़रूर, अब उसको ओवर एम्फेसाइज किया जा रहा है और उसको बढ़ा करके बयान किया जा रहा है, ऐसी चीज़ें ढूंढी जाती हैं। सर ने भी ऐसा बहुत रिसर्च करके ऐसी चीज़ें ढूंढी हैं हमारे भाई साहब ने, तो वो इसी तरह का है कि बहुत ज़्यादा उसको उसका प्रोपेगेंडे के तौर पर उसको प्रेजेंट किया जा रहा है, वरना सज़ाएं भी बहुत सारी हैं, बहुत सारी। अच्छा, हर धर्म में, सिर्फ इस्लाम की बात नहीं, सब जगह इनाम और सज़ाएं दोनों चीज़ें रखी गई हैं।
एक पाकिस्तान की जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने वहाँ एक मौलाना से पूछा कि मेरे हस्बैंड को तो हूरें मिलेंगी, मैं जाऊंगी तो मुझे क्या मिलेगा?
अब एक प्रॉब्लम है, एक एक प्रॉब्लम है, वो ये है कि मैं तो ये चाहता हूँ आपसे भी कि पाकिस्तान का तो जिक्र ही ना किया जाए, लेकिन आपने आपने एक ज़रा सा एक इससे इनके सवाल से रिलेट करके एक सवाल किया है। तो जो इनाम मर्दों को मिलेगा, जो भी मिलेगा अच्छे काम करने पर, और बुरे काम करने पर जो सज़ा मर्दों को मिलेगी, इसी तरह औरतों के लिए भी होगा, इनाम भी और सज़ा भी। ऐसा नहीं हो सकता कि औरत के लिए कुछ और हो, मर्द के लिए कुछ और।
अच्छा, वहाँ तो मौलाना साहब ने उनसे जवाब दिया कि आपको तो अपने हस्बैंड ही मिल जाएंगे, तो उन्होंने कहा मैं क्यों उसको लेके क्या करूँगी।
<laughs> हाँ, उसको हो सकता है मैं उसको इख्तियार ही ना करूं।
<laughs>
अगर मैं औरत हूं तो हो सकता है मैं अपने हस्बैंड को चूज ही ना करूं। बिल्कुल ये इख्तियार मिलेगा औरत को।
वेल एजुकेटेड मुस्लिम फैमिलीज में भी बहुत सारे मतलब बच्चे होते हैं, तो ये कौन डिसाइड करता है कि कितने बच्चे होने चाहिए, ऊपर वाला या फिर फैमिली?
क्या सवाल है?
उनका सवाल है कि इंप्रेशन ये है कि जो मुस्लिम फैमिलीज हैं उनमें बहुत ज़्यादा बच्चे होते हैं, तो कितने बच्चे होने चाहिए ये पेरेंट्स डिसाइड करते हैं कि ऊपर वाला डिसाइड करता है?
ये सवाल ही गलत है, इसलिए कि आप ये सवाल कर रहे हैं कि मुसलमान कम्युनिटी में बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, ये डेटा के ख़िलाफ़ है। ये आज की तारीख में जो डेटा है वो ये कहता है बेपढ़े लिखों में और गरीब लोगों में बच्चे ज़्यादा होते हैं, उसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सब तरह के लोग हैं। आप तालीम दे दीजिए, आपके पास सही फिगर, सही तादाद में बच्चे भी हो जाएंगे और उनकी एजुकेशन भी हो जाएगी, अपलिफ्टमेंट भी हो जाएगी, मुल्क की तरक्की भी होगी।
तो जो चार शादियां करेंगे उनके ज़्यादा बच्चे होंगे या एक करेगा उसके होंगे?
जो चार करेंगे, इसके ऊपर भी डेटा मौजूद है, इसके ऊपर भी डेटा मौजूद है। मतलब आज तो आज तो दुनिया तरक्की कर गई है, हर काम रिसर्च बेस्ड होना चाहिए, इंफॉर्मेशन बेस्ड नहीं होना चाहिए कि आपसे मिल गई, किसी और से मिल गई, किसी और से मिल गई। आप सारी संख्या को निकाल लीजिए, शादियां ज़्यादा कहाँ हो रही हैं, कौन लोग एक्स्ट्रा मैरिटल मैरिटल अफेयर्स में हैं, कौन लोग किस कम्युनिटी के लोग ज़्यादा हैं इसमें। ये मुसलमान हिंदू का मामला है ही नहीं, न न संख्या का मामला मुसलमान हिंदू का है, न ही एक से ज़्यादा ताल्लुकात रखने का मामला।
नो तो किसी और मज़हब में तो एक से ज़्यादा शादियाँ करने की इजाज़त नहीं है।
हाँ नहीं है, उसके बावजूद कौन है ज़्यादा इसमें, ये ज़रा देख लीजिए इंडिया में।
अच्छा, आप कह रहे हैं कि इजाज़त नहीं, उसके बावजूद कई कई रखी हुई हैं।
हाँ यही हो रहा है, तो अब उसका क्या करेंगे आप?
मुझे नहीं लगता कि लोग इस बात से इत्तेफाक करें, क्योंकि
वो मेरी तो अक्सर बातें ऐसी हैं कि एक ख़ास इन्वायरमेंट क्रिएट हो गया है, मेरी तो एक बात भी लोग मान ले तो बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात होगी मेरे लिए, सौभाग्य की बात होगी। जी हाँ।
एक और सब्जेक्ट जिसकी आजकल बहुत चर्चा है, वो भी सौ साल पुराना कानून है, वो है वक्फ को लेकर। और waqf board के कानून में जो अमेंडमेंट किए जा रहे हैं, ये आउटडेटेड सोच की वजह से उनको एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा।
देखिए, एक तो ये सवाल कि सौ साल पुराना कानून है, ये सवाल गलत है। ये कानून तो अभी अमेंड हुआ है 95 वगैरह में कुछ इसके ऊपर काम हुआ है। एक बात यह है। दूसरी बात यह है कि औकाफ़ है क्या, इसको समझना ज़रूरी है। हमारे भारत में ख़ास तौर से लोगों का एक मिजाज है, सब मज़हब वालों का, कि वो दान करते हैं गरीबों के लिए। तो कुछ लोगों ने कुछ चीज़ें दान करी हैं और वो दान की हुई चीज़ों के मैनेजमेंट के लिए एक सिस्टम की ज़रूरत महसूस हुई अंग्रेज़ों के ज़माने में, और उन्होंने एक एक्ट बनाया। फिर 53 में, 54 में अमेंडमेंट हुआ या बनाया गया नए सिरे से, और फिर 95 में हुआ, फिर 2013 में भी उसमें कुछ हुआ है। ये ज़रूरत के हिसाब से इसको चीज़ों को मॉडिफाई किया गया है। अब ये जो नया अमेंडमेंट का सिस्टम डेवलप किया जा रहा है, इस वक्त लाने की कोशिश की जा रही है, ये उसके उसकी जो ज़रूरतें थीं, जिस ज़रूरत के लिए यहाँ तक पहुँचे थे, उसको बजाय बेटर करने के वापस पीछे की तरफ ले जा रहे हैं। तो हमारा इसमें
देखिए, दो तीन मोटी मोटी बातें हैं। वक्फ के पास पूरे देश में नौ लाख एकड़ ज़मीन है और ये ज़मीन तीसरे नंबर पर रेलवे और डिफेंस के बाद में सबसे ज़्यादा ज़मीन है।
सिर्फ दो स्टेट का तमिलनाडु और तेलंगाना या आंध्रा, दो स्टेट में इससे कम से कम एक लाख एकड़ ज़्यादा ज़मीन सिर्फ दो तीन हिंदू इंडोमेंट्स के पास मौजूद है। बाकी इंडिया की बात ही अभी नहीं कर रहा हूँ मैं, ये तो पूरे इंडिया में है जो आप बता रहे हैं सात लाख चालीस हज़ार या सात लाख अस्सी हज़ार कुछ एकड़ बताते हैं। फिर इसमें एक प्रॉब्लम ये हुई है कि लोगों ने कब्ज़े कर लिए हैं, नाजायज़ कब्ज़े कर लिए हैं। इसमें डिफरेंट गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स भी शामिल हैं और प्राइवेट भी हैं और मुसलमान भी हैं। तो इसको और बेहतर करने की ज़रूरत थी कि जो कब्ज़े हैं उनको खाली कराया जाए, बजाय बेहतर करने के इसको और ख़राब किया जा रहा है।
आप कब्जे खाली कराने की बात करें कि आपके जो चाचा जी हैं अरशद मदनी साहब, उन्होंने कहा कि जो बेंगलोर का एयरपोर्ट है उसकी सैकड़ों एकड़ ज़मीन वो वक्फ की है।
और तो उन्होंने कहा तो शायद उन्होंने रिसर्च किया होगा, मैंने इसके बारे में कोई रिसर्च नहीं किया। और हम लोगों की बात ना करें बल्कि हम बात करें उस उस प्रोजेक्ट की। ये एक प्रोजेक्ट है।
अब प्रोजेक्ट में तो
आज की तारीख में मुल्क में जैसा माहौल बनाया जा रहा है उस माहौल को देखकर पता नहीं क्यों मुझे लगता है, अगर मुझे करेक्ट कीजिएगा आप, उस माहौल को देख के ऐसा लगता है कि जैसे ये वक्फ की waqf board इंडिया का नहीं है, किसी और पड़ोस के दुश्मन मुल्क का है। पहली बात, अब waqf board बनता कैसे है आपको मालूम? हम चाहते हैं waqf board भारत के मुसलमान बनाए। कानून ये कहता है कि waqf board जो बनेगा वो स्टेट गवर्नमेंट्स बनाएंगी और सेंट्रल वक्फ काउंसिल को बनाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट का मिनिस्टर बनाएगा। पहला तो हम हमारा यही है, हम कहते हैं एसजीपीसी की तरह बना दीजिए आप इसे, शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का गठन जैसे होता है ऐसे इसका गठन होना चाहिए। आज तक ऐसे गठन नहीं होता है, सरकारें अपनी मर्जी के लोगों को बिठा लेती हैं सिलेक्शन करके, वो कुछ कुछ थोड़ा सा एक पार्ट है उसका इलेक्शन का कि मुतवल्लियों के यहाँ से एक मेंबर आ जाएगा, फलां जगह से आ जाएगा। तो ये एक बड़ी लंबी डिबेट है, ये इसको बेहतर करने की ज़रूरत है, लेकिन आप तो बदतर करने पे उतरे हुए हैं इसको।
देखिए, इंप्रेशन तो ये दिया जा रहा है कि पूरे देश में 200 लोग करीब हैं जिनका कब्जा है इन सारी ज़मीनों पर।
हाँ, तो कब्ज़ा ख़त्म करवाना चाहिए ना, ख़त्म करवाने के लिए उसको प्रोसेस को और स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। आप तो उसको और आसान बना रहे हैं कि कब्ज़े वालों का कब्ज़ा मुकम्मल हो जाए और जो चीज़
नहीं, और कब्जा करने वाले तो 2005 का मैंने पढ़ा, वो कह रहे थे कि ताजमहल भी वक्फ की ज़मीन है।
हो कहने वाले के तो ठीक है भाई, आप एक बात समझिए कि ताजमहल अगर वक्फ की ज़मीन है तो वो वक्फ की ज़मीन भी है और एएसआई के कंट्रोल में ऐसी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जिसमें दोनों लोगों का दखल है। अगर वक्फ की ज़मीन थोड़ी देर को मान भी लें तो कहाँ जाएगी वो? ज़रा सोचने की बात है ना, थोड़ा ओपन माइंड होकर के सोचें तो ये जाएगा कहाँ, किसके पास जा रहा है? ऐसा तो नहीं है कि वो चाइना चला जाएगा। मैं उस मुल्क का नाम नहीं लेना चाहता हूँ जिसका नाम आपने लिया था। चाइना चला जाएगा क्या? नेपाल चला जाएगा क्या? कहीं नहीं जाएगा ना। इंडिया की चीज़ें इंडिया में रहेगी। और हम हमारे बारे में आज की तारीख में एक ख़ास किस्म का वो बनाया गया है जैसे हम कुछ और हैं, कहीं और से उतर के आए हैं, किसी और दुनिया की मखलूक है। मुसलमान, इंडिया का मुसलमान, हम जहाँ थे तो ऑप्शन मिला था हमको। मैं बार बार इस बात को कहता हूँ, हमारे पास चॉइस थी, हम चूज़ कर सकते थे, हमने इंडिया को चूज़ किया है और सोच समझ के किया है। मैं कहा करता था हमारे लिए, इंडियन मुस्लिम्स के लिए रहने के लिए इंडिया से अच्छी दुनिया में कोई दूसरी जगह नहीं है। पर आज ऐसी ऐसी मुश्किल जगह पे हम खड़े हैं कि सोचते हैं कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए। काश हमें ये मौका होता कि हम उसी तरह सीना चौड़ा करके ये बात कह सकते। तो उस सिचुएशन से तो निकालना आप ही लोगों का काम होगा।
देखिए, अब शायद ये परेशानी तो नहीं कि सवाल पूछे जा रहे हैं, ये पूछा जा रहा है कि तमिलनाडु में एक गांव 1500 साल पुराना था, वहाँ एक भी मुसलमान नहीं रहता है, सारी हिंदू आबादी है, वहाँ मंदिर है, उसको कहा जा रहा है ये waqf board की ज़मीन है।
अच्छा, अगर मैं ये कहूँ कि आपका ये स्टूडियो waqf board की ज़मीन है, मैं कह सकता हूँ इस बात को? कोई मान लेगा? और क्या ये सिस्टम, कोई सिस्टम इसके लिए मौजूद नहीं है? ये जितने भी ये कोर्टें बनती हैं ना, ट्रिब्यूनल, स्पेशल ट्रिब्यूनल के ऊपर ये प्रॉब्लम है, बात ट्रिब्यूनल में जाएगी। ट्रिब्यूनल कौन बनाता है? नॉर्मल कोर्ट होता है, किसी नॉर्मल कोर्ट को एक स्पेशल एक्ट के तहत ट्रिब्यूनल डिक्लेयर कर दिया जाता है कि ये वक्फ का ट्रिब्यूनल है। उस ट्रिब्यूनल में जो जज, जज, जजमेंट देने वाले लोग होते हैं वो मैं नहीं बैठा हूँगा वहाँ, आप नहीं होंगे कि भाई चलिए आप ये दो मुसलमान हैं इन्होंने मिलकर जो चाहे कर लिया। waqf board का मतलब ये आप यही निकलता है ना कि मुसलमान ये सब चीज़ पर कब्जा कर लेंगे। और एक अगर कोई इंसिडेंट ऐसा कोई गलत हुआ भी है तो उनके कहने से थोड़ा ही हो जाएगा, पूरा एक प्रोसेस मौजूद है।
वक्फ के बारे में इंप्रेशन तो ये क्रिएट किया गया है कि वक्फ ने जहाँ रुमाल रख दिया वो ज़मीन वक्फ की हो गई।
हाँ बताइए, मुझे इसके ऊपर आप बाकायदा अलग से इसके ऊपर डिबेट करा लीजिए, मैं इस तैयारी के साथ आऊँगा, आपको बताऊंगा कि वक्फ के दावे कितनी जगह पर थे और किस तरह से उसके ख़िलाफ़ फैसले हुए। ये जो ट्रिब्यूनल है, ये ट्रिब्यूनल ही ब, ब, बहुत सारे ट्रिब्यूनल स्पेशल एक्ट के तहत बने हुए हैं, सिर्फ औकाफ का नहीं है, और भी चीज़ों का है, इनकम टैक्स का है, फला का है, फला का है। तो इसका मतलब ये थोड़ी होता है कि वो मेन स्ट्रीम सारी चीज़ों से बाहर हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
अब तो मामला पार्लियामेंट के सामने है, जेपीसी के सामने है।
लेकिन एक मामला पार्लियामेंट और जेपीसी का है, उससे ज़्यादा बड़ा मामला है पब्लिक का। पब्लिक डिस्कोर्स में ये बात है कि ये तो इनकी नाजबरदारी हो रही है और ये कहीं और जा रही हैं सारी ज़मीनें, और waqf board भी कहाँ से बन रहा है, सारा waqf board एक सिस्टम के तहत बनता है।
नहीं, पब्लिक ये नहीं कह रही कि सारी कहीं और जा रही हैं। अब मैं आपको लेटेस्ट उदाहरण देता हूँ, शिमला, वहाँ पर कभी भी हिंदू मुसलमान का झगड़ा तकरार ऐसी कोई बात नहीं हुई।
हम्म।
एक साहब ने वहाँ एक जगह पर चार मिला मस्जिद बना ली और उसको लेकर के लोग सड़कों पर हैं और प्रोटेस्ट कर रहे हैं। लोग लोग कह रहे हैं कि बाहर से लाके रोहिंग्या और बांग्लादेशी मुसलमानों को यहाँ बसा दिया, उन्होंने हमारी तहबाजारी पर कब्जा कर लिया और मुश्किल हो गई।
देखिए, एक ये पर्टिकुलर मैं शिमला की बात पर आपको जवाब दूं तो वो बिल्कुल वहाँ फोकस हो जाएगा। हम बात करना चाहते हैं एक प्रोजेक्ट की, एक सिस्टम की। सिस्टम के लिहाज से जो जो खराबियाँ हैं वो ठीक होनी चाहिए। हर सिस्टम में, हर जगह, हर कानून में, हर एक्ट में अमेंडमेंट की ज़रूरत है। लेकिन वो कंसर्न जो कंसर्न जो सोसाइटी का हिस्सा है उससे कंसल्ट करके एक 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 पॉजिटिव इन्वायरमेंट में उसको ठीक किया जाना चाहिए। मेरा एक बात इसी के साथ, आपने क्योंकि स्पेसिफिक शिमला की बात करी है, मैं शिमला के बारे में जितना मैं जानता हूँ मैं आपसे दो बातें कहता हूँ। एक बात ये, इलीगल कंस्ट्रक्शन के दो हिस्से होते हैं। एक होता है परमिशन ली, थोड़ा ज़्यादा बना लिया, उसके लिए भी सिस्टम में मौजूद है, या तो तोड़ा जाएगा उतने हिस्से को या उसको वो डैमेज वगैरह लगाकर, जुर्माना लगा करके उसको रेगुलराइज किया जाएगा, जो एक नॉर्मल सिस्टम है। उस सिस्टम में जो चीज़ चाहे इंडिविजुअल का हो और चाहे सोसाइटी की हो, किसी की, सबके लिए एक कानून, एक सिस्टम मौजूद है, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, किसी की कोई रियायत नहीं होनी चाहिए। अब बात आती है उसकी कि तहबादारी पर कब्जा कर लिया है, अच्छा, और रोहिंग्या है, तो किसी को मुझे रोहिंग्या बताना तो बहुत आसान है, बस वो एक ख़ास पहचान है मेरी तो मैं रोहिंग्या हो गया। तो ये तरीक़ा गलत है। आप एक सिस्टम में जाइए, आप देखिए इंटेलिजेंस एजेंसीज मौजूद हैं, सारा कुछ मौजूद है। अगर कोई आदमी दिल्ली का है, अभी आप देख रहे हैं कितनी सारी जगहों पर कितने सारे हो रहे हैं, चमोली में हुआ, पचास साल से एक आदमी वहाँ रहता है, उसको भागने पे मजबूर होना पड़ा, उसका कोई कसूर भी नहीं था। एक आदमी ने गलती की है, पूरे समाज को आप सज़ा देंगे।
और मेजर मेजोरिटेरियन सोच के साथ, ये तो शायद मुल्क के लिए अच्छा नहीं।
देखिए, एक सोच है जिसको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। सोच ये है, उत्तराखंड में बहुत सारी ऐसी जगह हैं, हिमाचल का जिक्र हमने किया, गुजरात में कुछ ऐसी जगह है जिनके बारे में इंप्रेशन ये है कि यहाँ पर आ, मुसलमानों को दूसरी जगहों से लाकर बसाया जा रहा है, उनमें बांग्लादेश से आए हुए लोग हैं, उसमें रोहिंग्या मुसलमान हैं, और इन इलाकों की डेमोग्राफी बदली जा रही है।
अगर कहीं अब चमोली का किस्सा है, कितने फैमिली थे वो देख लीजिए आप। यहाँ का किस्सा है जहाँ अभी इस वक्त आप बता रहे हैं, वहाँ देख लीजिए कितनी फैमिलीज़ हैं और बिजनेस में कितना है, सर्वे करा लीजिए, आपकी तो टीम मौजूद है, पता चल जाएगा आपको कि टोटल कितना है और उस टोटल में ये लोग कितने हैं। अच्छा, इसमें से पुराने कितने हैं और नए कितने आए हैं, और इतने कोई बिजनेस करने कहीं पहुंचा है तो वो कहाँ से आया है, वो कहाँ से आया है, उसका बैकग्राउंड क्या है, इसका तो एक पूरा सारे स्टेट की सारी एजेंसीज मौजूद हैं, सारा सिस्टम मौजूद है।
और उसको लोग बहुत सारी चीज़ों से जोड़ते हैं, बोलते हैं कि इन लोगों के आने से लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब हुई, इन लोगों के आने से आए दिन यहाँ झगड़े शुरू हो गए।
अच्छा, अब ये मुझे मैं इत्तेफाक से देख रहा था शायद आप ही के चैनल पर कुछ चार दिन पहले कि वो वहाँ का लोकल आदमी ये कह रहा था कि भाई ये आ, कोई एक मिसाल बताइए कि पिछले दो सालों में कितने केसेस हुए हैं। आज तो आप कह रहे हैं जब आप गुस्से में हैं, लड़ाई के वो हैं, कोई एक हादसा हुआ होगा तो आ, लेकिन इससे पहले देखिए ना कि दो साल में कितने इंसिडेंट्स हुए हैं इस तरह के। वो रख कर के सामने हकीकत पर होना चाहिए बात, रियलिटी अलग चीज़ है, परसेप्शन अलग चीज़ है। इत्तेफाक की बात यह है कि परसेप्शन ऐसा बना दिया गया है उसमें।
अब आप भी परसेप्शन बना रहे हैं कि कंसल्टेशन नहीं किया गया है।
नहीं, मैं हमारा परसेप्शन तो ये परसेप्शन नहीं है, ये रियलिटी है। बताइए किससे कंसल्टेशन किया गया है?
मैंने तो पार्लियामेंट में जो किरण रिजिजू हैं, जो वो बिल पेश कर रहे थे, उनकी बात सुनी थी। उन्होंने कहा कि इसका बेसिस सच्चर कमेटी की रिपोर्ट है, इसका बेसिस जेपीसी की पिछली रिपोर्ट है, और हमने लाखों लोगों से दिल्ली में, पटना में, बंगाल में कांटेक्ट किया है, कंसल्टेशन किया है।
वो कह रहे हैं ना, उनका दावा है, हाँ। और हमारा दावा यह कंसल्टेशन हुआ ही नहीं है। कोई प्रोसेस, कंसल्टेशन का तो एक प्रोसेस होता है और वो प्रोसेस ओपन होता है। वो ओपन प्रोसेस का कोई एक है, उन्हीं से पूछ लीजिए, आपके बताएं ज़रा, वो मैं मान लूँगा। बहुत अच्छी बात है।
तो आप कह रहे हैं कि कंसल्टेशन करके अगर बदलाव हो,
हाँ, जहाँ ज़रूरी होगा, जो मुनासिब रीजनेबल बदलाव होगा वो तो होना ही चाहिए। मतलब जैसे मैं कहता हूँ एसजीपीसी के हिसाब से होना चाहिए इसको, इसका फॉर्मेशन वक्फ बोर्ड होगा जैसे एसजीपीसी का होता है।
तो ये सारी सजेशन पार्लियामेंट्री जेपीसी के पास जाएंगी
हम तो भेज ही रहे हैं, जो भी हो सकता है सारा कुछ भेज रहे हैं।
और साथ साथ सड़कों पर भी आवाज़ उठा रहे हैं।
ज़रूरत होगी तो ज़रूर जाएंगे, सड़कों पे भी जाना चाहिए। ऐसे ही होता है तरीक़ा, डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेटिक तरीक़ों से जो भी करना है वो किया जाना चाहिए। बिल्कुल ज़रूर करेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगी उसको भी करेंगे, किया ही जाना चाहिए।
तो यहाँ एक ब्रेक के रुकेंगे और ब्रेक के बाद aap ki adalat में maulana mahmood madani पर इल्ज़ामात और सवालात का एक और दौर। अब तक तो यही था कि हलाल और झटका में फर्क होता है,
बस ये फर्क बहुत छोटा सा है, बहुत छोटा सा पार्ट है।
तो टूथपेस्ट में झटका और हलाल कैसे हो सकता है?
नहीं नहीं, टूथपेस्ट में, टूथपेस्ट में
वेलकम बैक. aap ki adalat में आज हमारे मेहमान हैं jamiat ulema-e-hind के चीफ maulana mahmood madani. aap ki adalat में अगला इल्जाम।
aap ki adalat में jamiat ulema-e-hind के प्रेसिडेंट maulana mahmood madani पर इल्जाम है कि ये मजहब के नाम पर व्यापार चलाते हैं।
देखिए, jamiat ulema-e-hind हलाल ट्रस्ट है, हलाल काउंसिल ऑफ इंडिया है, जिसके सर्टिफिकेट आप इशू करते हैं और ये कहा जा रहा है कि उससे काफ़ी कमाई होती है, बड़ा बिजनेस है वो।
तो उसमें क्या बुराई है? मैं अपना आपके सामने पेश कर सकता हूँ कि कितना टैक्स जाता है, कितने खर्चे जाते हैं और क्या सरप्लस होता है। ये बिजनेस नहीं है, ये सर्विस है। हरगिज़ बिजनेस नहीं है, ये बिल्कुल सर्विस है। बिजनेस तब होगा जब प्रॉफिट, एक्सपेंस, एक्सपेंसेस वगैरह सब निकालने के बाद प्रॉफिट क्या हो रहा है, बचत क्या हो रही है, उसी के लिए तो बिजनेस किया जाता है। तो आपको मैं पिछले तीन सालों का दिखा दूंगा कि क्या सरप्लस हुआ है।
हर सर्टिफिकेट के लिए दस हज़ार रुपये लेते हैं,
ना ना, बिल्कुल नहीं, किसी सर्टिफिकेट के लिए दस हज़ार रुपये नहीं लिए जाते। ये गलत इन्फॉर्मेशन है आपके पास।
ये एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की इंफॉर्मेशन है।
ये रजिस्ट्रेशन के लिए कोई कंपनी के दस प्रोडक्ट हैं, उसको रजिस्टर कराना पड़ेगा। अच्छा, ये सिस्टम हमने नहीं किया है, ये सिस्टम पूरा बनाया गया है मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग और डिफरेंट डिपार्टमेंट आईएसओ और उन कंट्रीज़ के लिए जहां जो इंपोर्टिंग कंट्रीज़ हैं उनके जो सर्टिफिकेशन बॉडीज़ हैं उनके कोलैबोरेशन से, उनके मशवरे से, उनके फैसलों से ये एक सिस्टम डेवलप किया गया है।
देखिए, एक चीज़ समझाइए, कोई खाने पीने की चीज़ हो, कोई मीट हो, जिस तरह की चीज़ हो जिसके ऊपर तो आपको हलाल और हराम लिखा जा सकता है, लेकिन टूथपेस्ट, तेल, साबुन, वो हलाल और हराम कैसे हो सकते हैं?
हाँ हाँ जी हाँ हाँ हाँ, ऐसा है। पहले तो ये बताइए, मेरा खाना, मेरा खाना और इस बोतल में रखा हुआ पानी, ये एक इशू है। मेरी कमाई वो भी तो हराम हो सकती है। मैं कहा करता हूँ दोस्तों से कि कमाई तो हराम की खा रहे हो और रेस्टोरेंट हलाल के ढूंढते हो, तो क्या हलाल हुआ? वो कमाई ही हराम है तो फिर खाना कैसे हलाल होगा तुम्हारा? ये मैं आपको हलाल समझाने के लिए बता रहा हूँ।
तो पानी पर भी सर्टिफिकेट लगेगा।
जी हाँ, बिल्कुल, पानी को भी देखना पड़ेगा कि जिस कि जिस केमिकल से इस पानी को साफ किया जा रहा है या जिस बर्तन में या जिस मशीन में डालकर इस पानी को साफ किया जा रहा है, वो पानी पाक है या नहीं? अगर पाक है तो हलाल है, नापाक है तो हराम है।
देखिए, जो एसटीएफ के जो ऑफिसर्स हैं उन्होंने कहा कि जांच में पाया गया हलाल काउंसिल ऑफ इंडिया के जरिए प्रोडक्ट्स के बिना वेरिफिकेशन के,
देखिए, ये हलाल काउंसिल ऑफ इंडिया अलग चीज़ है और हलाल ट्रस्ट अलग चीज़ है, उनके बारे में कहा गया होगा।
हाँ, उनके बारे में कहा गया, और लैब टेस्टिंग के बगैर वो सर्टिफिकेट जारी करते हैं।
तो हाँ, तो ठीक है। एक बात तो ये, इसके जवाब में दो बातें हैं। एक बात यह है कि आ, उनके कह देने से कुछ नहीं होता, बात कोर्ट में है, सब जुडिस मैटर। दूसरी बात यह है कि हम हलाल काउंसिल ऑफ इंडिया को मैं रिप्रेजेंट नहीं करता हूँ, मेरे से रिलेटेड नहीं।
आपके बारे में उन्होंने कहा कि maulana mahmood madani को उत्तर प्रदेश की स्पेशल टास्क फोर्स के जरिए छः घंटे तक पूछताछ की गई।
नहीं, दो दिन तक और उसके बाद फिर और दो दिन तक,
कि
और मैं ही अकेला हूं जो वहां गया हूं, दूसरा कोई गया भी नहीं। सुप्रीम कोर्ट से प्रोटेक्शन मिला हुआ था, मुझे भी मिला हुआ था, लेकिन मैं गया, जाकर मैंने कहा बिल्कुल मैं सवाल करूंगा जैसे आपसे कह रहा हूं, जो बात आपको बता रहा हूं।
तो उन्होंने क्या पूछा और आपने क्या बताया?
भैया, पानी अगर नापाक है, गंदा पानी है और उसको मशीन से साफ कर दिया और नापाक जगह से रिसोर्स, उसका सोर्स जो है नापाक है, तो पानी ना हलाल नहीं होगा, हराम होगा। हलाल का मतलब काटना नहीं होता है, ये बहुत, ये बिल्कुल लास्ट चीज़ है।
अब तक तो हमारी समझ में यही था कि उसको,
हाँ,
अब तक तो यही था कि हलाल और झटका में फर्क होता है,
बस ये फर्क बहुत छोटा सा है, बहुत छोटा सा पार्ट है।
तो टूथपेस्ट में झटका और हलाल कैसे हो सकता है?
नहीं नहीं, टूथपेस्ट में टूथपेस्ट में टूथपेस्ट में चर्बी मिला ली या ऐसे ऐसे मटेरियल मिलाए गए हैं, मैं तो वेजिटेरियन लोगों के बारे में भी कहता हूँ, ऐसे मटेरियल मिलाए गए हैं जो जिलेटिन वगैरह से बनाए गए हैं, हड्डियों से बनता है जानवरों के, तो वो तो जायज़ नहीं होगा ना। मुंह में आप लगाएंगे उसको यूज़ करेंगे तो कैसे होगा?
जो तेल,
तेल खाने का तेल है तो वो तो ऐसे ही होगा, या लगाने का तेल, भाई नारियल का तेल में भी तो यही प्रोसेस है ना।
अब नारियल का तेल,
मान लीजिए जानवर की चर्बी मिला रखी है तो उसको, उसके लिए ज़रूरत।
अब यह है कि आपको अपना सर्टिफिकेट बनाने के लिए,
एक और बात है ना ना एक और बात है, यह हमारी शर्त नहीं है, शर्त है इंपोर्टिंग कंट्रीज की। आप एक्सपोर्ट भी करना चाहते हैं और पेट में दर्द भी हो रहा है आपको, तो ये तो नहीं चलेगा ना, दोनों चीज़ें नहीं चलेंगी। एक्सपोर्ट बंद कर दीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हमने नहीं किया है ये, ये ऑर्गेनाइजेशन हमने नहीं खड़ी की है, ये ऑर्गेनाइजेशन हमसे खुशामद करके खड़ी करवाई गई है, क्योंकि इंपोर्टिंग कंट्रीज़ की शराइत थी, उनके वो थी कि भाई ये ये चीज़ होनी चाहिए और इस तरह इस प्रोसेस से गुजर के आनी चाहिए। उनकी क्वालिटी, उनकी क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम होता है, उनकी क्वालिटी का एक ये भी ज़रूरत है। अब इंडिया को एक्सपोर्ट करना है और एक कंट्री नहीं है, ऐसी ऐसी कोई पचासों कंट्रीज़ हैं जिनकी ये रिक्वायरमेंट होती है। वो रिक्वायरमेंट पूरी करवानी है डिपार्टमेंट को तो हमारे पास आए, हम तो उनकी मदद कर रहे हैं। हमसे आज कह दो आज बंद कर देंगे, तैयार हैं बिल्कुल पूरी तरह बंद करने के लिए। कमाई नहीं है इसमें, उल्टे बेइज्जती हो रही है, है ना, मजाक उड़ाया जा रहा है, हाँ, लोग ताली बजा रहे हैं, खुश हो रहे हैं आपके सवाल पे।
बिल्कुल।
तो ये है
तो ये आपकी बात ठीक है कि अगर नहीं ज़रूरत है तो आप उसको बंद भी कर सकते हैं, इससे अच्छी क्या बात हो सकती है।
बिल्कुल, जहां जो कहें जब कहें बंद कर देंगे, कल के बंद करते आज बंद कर देंगे, आज के बंद करते अभी बंद कर देंगे इसी वक्त।
जी।
जमीयत जो आपकी संस्था है वो लड़कियों को बुरखे में रखने के हक में है, लड़कों से अलग पढ़ाना चाहती है, तो आपको नहीं लगता कि लड़कियों को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए और बुरखे से आज़ादी मिलनी चाहिए?
हाँ, आपका आपका सवाल बड़ा वाजिब सा सवाल है, वाजिब नहीं है, वाजिब सा सवाल है। तो एक बात आप ये कहती हैं बुर्क़े से आज़ादी मिलनी चाहिए, आपका सवाल ये है, और मेरा मानना यह है बुर्क़े से आज़ादी मिले या ना मिले, उसको तालीम ज़रूर मिलनी चाहिए, शिक्षा ज़रूर मिलनी चाहिए। कोई बच्ची है जिसने बुर्का नहीं पहना, जैसे आप ही हैं, आपको पढ़ने की पूरी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए और ऐसा इन्वायरमेंट होना चाहिए कि आप सेफ फील करें। आप ही ऐसी होती हैं कि आप ये चाहती हैं कि हिजाब में ही रहने में आप अपने आप को सेफ फील कर रही हैं, अपने आप को अच्छा महसूस कर रही हैं, तो आपको पढ़ने का मौका इस वजह से नहीं मिलेगा क्योंकि आपने हिजाब पहन रखा है। ये ज़्यादा अच्छी बात है या वो ज़्यादा अच्छी बात है? हमारा ये मानना है आप आप हिजाब नहीं पहनना चाहती हैं, आपको मुबारकबाद, आपको इसके बावजूद का आपने हिजाब नहीं पहना है तो कोई ये कहे कि अगर ये नंगा सर घूमेंगी तो ये सेफ नहीं रहेंगे, ये नहीं होना चाहिए। किसी कीमत पर आपको पढ़ने का पूरा मौका मिलना चाहिए। मेरी बेटी, मेरी बहन, आपकी बहन ये उस, अपने आप को कंफर्टेबल नहीं समझती ऐसे इंस्टीट्यूट में जहां लड़के लड़कियां सब एक साथ पढ़ते हों, तो मेरा मानना यह है पढ़ाई ज़रूरी है, चाहे हमें लड़की के लिए अलग से सिर्फ लड़कियों का इंस्टीट्यूट खड़ा करना पड़े, पर पढ़ाएंगे ज़रूर।
नहीं, एक सिर्फ
पढ़ने से पढ़ने से महरूम न रह जाए अपने निकाब की वजह से, अपने हिजाब की वजह से या अपने लड़कियों के। अच्छा, बहुत सारे इंस्टीट्यूट ऑलरेडी मौजूद हैं। हम ये कहते हैं लड़कियों का, लड़कियों की यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, लड़कियों के मेडिकल कॉलेज बनने चाहिए। है भी कई मेडिकल कॉलेज इस मुल्क में है जो सिर्फ औरतों के लिए, लेडी हार्डिंग है। तो मेरा ये कहना है कि लड़कियों को तालीम ज़रूर मिलनी चाहिए, चाहे उसके लिए हमें अलग बनाना पड़े। अब कोई कंफर्टेबल है कोई सबके साथ पढ़ने में, बहुत अच्छी बात है, उनको वहाँ मौका मिलना चाहिए, बस इतना।
नहीं, मैं जानना चाहता हूँ, जैसे दारुल उलूम है, देवबंद है, वहाँ तालीम लेने के लिए लड़कियों को बुर्का पहनना कंपलसरी है?
नहीं नहीं, वहाँ तो तालीम लड़कियों की होती ही नहीं है, लेकिन लड़कियों के इस तरह की तालीम के सिर्फ लड़कियों के इंस्टीट्यूट मौजूद हैं। और
अब ये तो और भी ख़राब बात तो इतना बड़ा वर्ल्ड नोन इंस्टीट्यूशन है, लड़कियों का एडमिशन ही नहीं है वहाँ।
हाँ हाँ, वो से मिक्स करने के तो ख़िलाफ़ है ना, हम हम खुद भी ख़िलाफ़ हैं मिक्स करने के। पूरी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, पूरी तालीम होनी चाहिए, मिक्स नहीं होना चाहिए।
आप नहीं देंगे वो अपॉर्चुनिटी।
नहीं, हम तो हम ये कह रहे हैं कि जो जिसको जो मौका मिले वो वहाँ पढ़े, पढ़े ज़रूर। लेकिन
एक और ब्रेक के यहाँ रुकेंगे और ब्रेक के बाद aap ki adalat में maulana mahmood madani पर अगला इल्ज़ाम।
आपने कहा तुम मोदी साहब की, प्राइम मिनिस्टर की तारीफ़ करते हो, आप ये चाहते हैं कि मैं उनकी तारीफ़ ना करूं और हमेशा बुराई करता रहूं, ये कैसे हो सकता है?
Welcome back. aap ki adalat में आज हमारे मेहमान हैं jamiat ulema-e-hind के चीफ maulana mahmood madani. aap ki adalat में अगला इल्ज़ाम।
aap ki adalat में jamiat ulema-e-hind के प्रेसिडेंट maulana mahmood madani पर आरोप है कि ये पर्दे के पीछे से सियासत करते हैं।
अब मौलाना साहब, लोग कहते हैं कि आप सियासत में तो नहीं हैं, लेकिन सियासत पूरी करते हैं। आप नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हैं, अमित शाह से मिलते हैं, आरएसएस से बात करते हैं।
हम लोग एक मुल्क के सिटीज़न हैं और हमारी अच्छाई बुराई सब एक दूसरे के साथ है। देश अच्छा होगा सबके लिए अच्छा होगा, देश में कोई बुराई होगी, बुरी चीज़ होगी, सबके लिए होगी। पॉलिटिक्स तो हमेशा छुपा के की जाती है, मैं लेकिन पॉलिटिक्स करता नहीं, पर देश के लिए कोई आदमी कोई अच्छा काम करेगा तारीफ़ करेंगे, गलत काम करेगा उसकी मजम्मत करेंगे, ये ज़रूरी है हमारे लिए। और मिलना भी रखेंगे, सबके साथ मिलेंगे। संवाद, मिलना, बातचीत करना, ये पॉलिटिक्स नहीं है, ये ज़रूरत है हमारी, देश की ज़रूरत है। नहीं मिलेंगे तो बात कैसे होगी, कैसे समझाएंगे, कैसे समझेंगे? तो ये तो ज़रूरी चीज़ है, हम करते हैं, कर रहे हैं और करते रहेंगे हमेशा।
तो आप जब प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ करते हैं, जब वो इस्लामिक कंट्रीज़ में जाते हैं, वहाँ के लोग उन्हें गले लगाते हैं, उन्हें अवार्ड्स मिलते हैं, तो आपको अच्छा लगता है?
हाँ, मेरा देश है, मेरा देश का प्राइम मिनिस्टर है, अगर उसकी इज्जत हो रही है तो देश की इज्जत हो रही है। और सुनिए, यहाँ हम उनके पॉलिसियों से पूरा इख्तलाफ रखते हैं, करेंगे, डिसएग्रीमेंट्स हैं अक्सर चीज़ों पर, बड़े-बड़े डिसएग्रीमेंट्स हैं, लेकिन देश के बाहर जाएंगे, अगर कोई बेइज्जती करने की कोशिश करेगा तो हमारी जान भी उसके लिए कुर्बान हो सकती है, लड़ाई लड़ेंगे पूरी तरह।
तो मदनी साहब, हमारे देश के लोग बाहर जाकर कहते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, हिंदुस्तान में मुसलमानों की हालत बहुत ख़राब है, अमेरिका में, यूके में।
ये तो मैं भी कहूँगा, जो प्रॉब्लम है उसको तो मैं भी बयान करूँगा। जो प्रॉब्लम है अगर उसको सॉल्व नहीं करने की कोशिश होगी तो मैं सब जगह जाऊंगा, जहाँ भी जाऊंगा वहाँ रोऊंगा, यहाँ भी रोऊंगा, बाहर भी रोऊंगा, रोना तो मुझे पड़ेगा। तो इसलिए ये तो ये एक अलग चीज़ है, वो एक अलग चीज़ है।
अब अरशद मदनी अरशद मदनी साहब का बयान मैं देख रहा था, वो कह रहे थे कि देश में आज़ादी के बाद मुसलमानों के हालात सबसे ज़्यादा ख़राब हैं, ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि मुसलमान को ज़िंदा रहने का हक ना हो।
देखिए, एक तरफ मीडिया है, एक तरफ एक ख़ास किस्म का परसेप्शन क्रिएट किया गया है। ये आपको नहीं महसूस होता कि ज़रूरत है इसे करेक्ट करने की? अगर इसके करेक्शन नहीं होगा और करेक्शन के लिए सिंसियर एफर्ट नहीं होंगे गवर्नमेंट की तरफ से, मीडिया की तरफ से और सिविल सोसाइटी की तरफ से, तो ये मुल्क के साथ दोस्ती तो नहीं, मैं तो इसे गद्दारी समझूंगा। तो इस सिचुएशन को बदलने के लिए हम सब लोगों को मिलकर एफर्ट करनी होगी। सिचुएशन तो है ही ख़राब।
आपको यहाँ बुलाने का मकसद यही है कि हम मिल कर के सिचुएशन सुधारने के लिए कुछ कर सके, लेकिन जो दावा सरकार का है, सबका साथ सबका विकास, हो रहा है वो?
जी हाँ, जी हाँ। पता नहीं, मैं तो इसके ऊपर मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि इसके ऊपर जिस तरह के सिंसियर एफर्ट होने चाहिए थे वो हो रही हैं, मुझे नहीं लगता बिल्कुल भी।
क्योंकि हम हमेशा सरकार के लोगों से ये बात सुनते हैं कि राशन में, बिजली में, मकान में कोई भेदभाव नहीं किया जाता, हिंदू हो मुसलमान हो सबको।
अच्छी बात है ये, अगर ऐसा हो रहा है बहुत अच्छी बात है, लेकिन इंसाफ में, कानून में, कानून के इम्प्लीमेंटेशन में भी बराबरी होनी चाहिए, तब है ऐसा। अगर वो, अगर वो नहीं हो पा रहा है तो फिर विकास के और बराबरी के बगैर क्या माने रह जाते हैं फिर?
तो क्या नहीं हो पा रहा है?
मकान के इंसाफ, कानून, इम्प्लीमेंटेशन उसका और लोगों की इज्जत, ये तीन चार बहुत बड़ी और बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। कानून तो सबके लिए बराबर है, वो बराबर होना चाहिए, उसको दिखना भी चाहिए।
देखिए, आपको लगा कि बुलडोज़र चलने से लोगों पर जुल्म होता है, नाइंसाफ़ी होती है, तो आपने उसको सुप्रीम कोर्ट ने चैलेंज कर दिया।
हाँ, वो तो कर रहे हैं। अब सुप्रीम कोर्ट तक जाने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए थी, है ना। जो दावा करते हैं कि सबके साथ बराबरी है, उन्हीं को ऐसा मामला नहीं करना चाहिए था कि वहाँ जाना पड़े किसी को, तो मजबूरी की चीज़ है।
उनका तो तर्क यह है कि उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बहुत ख़राब थी, यहाँ पर लोगों को ठीक करने के लिए सख्त सख्ती करने की ज़रूरत थी और सख्ती की है, उससे मौलाना साहब को तकलीफ हो रही है।
नहीं, अब ये यहाँ मौलाना साहब की तरफ पूरा शिफ्ट मत करिए, बल्कि सवाल सिर्फ इस बात का है, जहाँ तक इसका है कि लॉ एंड ऑर्डर को ठीक रखना, ये ये अच्छी बात है कि लॉ एंड ऑर्डर को ठीक रखने के लिए जो भी सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए वो लेना चाहिए, लेकिन उस एक्शन को लेने की भी सीमा होनी चाहिए। उस सीमा को अगर लांघा जाएगा तो ये उचित नहीं होगा।
उनका दावा यह है कि पहले पुलिस आगे भागती थी और माफिया और गुंडे उसके पीछे भागते थे। अब गुंडे भागते हैं, माफिया भागता है, पुलिस उसके पीछे होती है।
हो सकता है उनकी वो बात सही भी हो, मैं उस पर्टिकुलर बात पर नहीं जाना चाहता हूँ, मैं सिर्फ उस बात पर जाना चाहता हूँ कि इम्प्लीमेंटेशन सबके लिए बराबर और एक जैसा होना चाहिए, गलत तरीके से नहीं होना चाहिए।
लेकिन अगर आपके जैसे लोग किसी माफिया के खिलाफ एक्शन लिए जाने पर अगर ऑब्जेक्शन करेंगे, आप
कहाँ ऑब्जेक्शन कर रहे हैं? एक्शन लेने जाने पर नहीं कर रहे हैं, सीमा लांघने पर कर रहे हैं। यहाँ सिर्फ माफिया की बात नहीं है, कॉमन आदमी भी, अभी वो मुलजिम है, मुजरिम नहीं है, कहीं किसी जगह से कन्विक्ट नहीं हुआ है। अच्छा, और एक बात और बताइए, मैंने जुर्म किया, सज़ा मेरे बूढ़े बाप को माँ को मिल रही है, ये क्या बात हो गई?
मैं एक एग्जांपल आपको देता हूँ, मुख्तार अंसारी, उनके खिलाफ तो बहुत सारे केसेस थे, पूरा उत्तर प्रदेश जानता है, बड़े गैंगस्टर थे, 63 क्रिमिनल केसेस थे उनके ऊपर, उसमें मर्डर के भी केसेस थे और 8 केसेस में उनको कन्विक्शन हो चुका था।
मुझे एक बात बताइए आप।
आप पहले मेरी बात बता दीजिए ना।
जी, वही तो
आपने आपने मुख्तार अंसारी के बारे में कहा ये गरीबों के मसीहा हैं।
सिर्फ मैंने नहीं कहा, उस इलाके से जाके पूछ लीजिए। और वो मुसलमान मुसलमान होने की वजह से नहीं है, उसको तो, उसके तो वोटर भी मोर देन 80% नॉन मुस्लिम्स हैं। वो, वो कॉन्स्टिट्यूंसी ऐसी है, वो मुसलमान का आदमी नहीं था, वो, वो तो गरीबों का था, वाकई गरीबों का आदमी था। अब वो केसेस हैं, कितने में कन्विक्ट हुए हैं, अब वो भी यही कहता हूँ मैं कि मैं इसके ऊपर मेरे पास भी कुछ रिसर्च है, जितना आपने रिसर्च पेश की है मेरे पास भी कुछ रिसर्च है, मैं उसको पेश कर दूंगा।
बताइए मुझे क्या रिस्क,
वो वाकई गरीबों का मसीहा था।
आप क्या कह रहे हैं कि
आप कोई एक केस उनका ऐसा नहीं दिखा सकते हैं जिसमें किसी के मकान पे उन्होंने कब्जा किया हो, किसी के साथ ऐसा किया हो। हम, हम, मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कहता हूँ, मैं वापस लूँगा अपनी बात। उसको अभी जो उनके भाई पार्लियामेंट के मेंबर बने हैं, उस कॉन्स्टिट्यूंसी के ज़रा सिचुएशन को आप देख लीजिए, वहाँ से कोई मुसलमान मुसलमान बन के तो वैसे भी जीत नहीं सकता।
नहीं, मैं हिंदू मुसलमान की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन नहीं, मैं क्यों नहीं, क्योंकि आपने उनके बारे में कहा था इसलिए मैंने आपसे पूछा।
हाँ नहीं नहीं, लेकिन आप तो उसी कॉन्टेक्स्ट में मुझसे सवाल कर रहे हैं ना। हाँ हाँ मैं कहूँगा, आज भी कह रहा हूँ।
और जो मैं कह रहा हूं ये पुलिस का रिकॉर्ड है, ये अदालत का रिकॉर्ड है।
हाँ ठीक है, अदालत का रिकॉर्ड रिकॉर्ड है और अदालत का दूसरे रिकॉर्ड भी है, बहुत सारे केसेस में उनको आ, वो भी मिली है, तो ठीक है।
हाँ, मैं तो सिर्फ वो केसेस बता रहा हूं जिनमें उनको सजा हुई है।
हाँ तो ठीक है, सज़ा हुई है तो सज़ा हुई है, उसको सज़ा तो भुगत ही रहे थे, वो सज़ा तो भुगत ही रहे थे, लेकिन किसी आदमी के कोई अच्छी बात अगर अच्छी है तो वो अच्छी भी कही जाएगी ज़रूर।
तो आप कह रहे हैं कि गरीबों के मसीहा थे, कोर्ट ने सजा दी थी।
एक बात है, आप अब आप एक बात बताइए, आपने कहा तुम मोदी साहब की प्राइम मिनिस्टर की तारीफ़ करते हो, आप ये चाहते हैं कि मैं उनकी तारीफ़ ना करूं और हमेशा बुराई करता रहूं, ये कैसे हो सकता है? कहीं कभी तारीफ़ भी होगी अच्छे काम पर, कोई फोरम ऐसा होगा जिस फोरम पर मुझे उनकी तारीफ़ करनी पड़ेगी, और कोई फोरम ऐसा होगा जहां मुझे उनके बारे में, उनके कामों के बारे में कुछ ऐसा भी कहना होगा जिससे मेरा डिसएग्रीमेंट है। तो अलग अलग फोरम पर अलग अलग मौक़ों पर एक बात कही जाती है। वो गुजर गए, तो जब एक आदमी गुजर गया, मुख्तार अंसारी साहब के बारे में कह रहा हूँ, वो गुजर गए, तो उनकी ज़िंदगी के जो अच्छे पहलू हैं मुझे तो उन्हें बयान करना ही पड़ेगा। हमारे यहाँ तो वैसे भी ये कहा जाता है कि जो आदमी गुजर जाए उसकी अच्छाई ही बयान करनी चाहिए, बुराई नहीं बयान करनी चाहिए।
नहीं, जब वो जिंदा थे तब आपने उनके क्रिमिनल एक्ट्स के बारे में कभी कुछ कहा था?
कभी तारीफ़ नहीं किया, कभी तारीफ़ नहीं की, कभी कोई तारीफ़ नहीं की, कोई ज़रूरत नहीं थी उसकी। गुजर गए तो मुझे एक बात कहनी है, और इस बात को मैं ही नहीं कह रहा हूँ, वो पूरा इलाका कहता है। किसी से डिसएग्रीमेंट होने का मतलब ये नहीं कि वो टोटल बुरा हो गया, और किसी से एग्री होने का ये मतलब नहीं कि टोटल अच्छा हो गया। अच्छे काम भी होते हैं, बुरे काम। मेरे ही आपको सौ काम बुरे मिल जाएंगे।
देखिए, ये तो एक केस है, लेकिन इसके अलावा उत्तर प्रदेश में माफिया के खिलाफ, गुंडों के खिलाफ एक्शन हुए, एनकाउंटर हुए, सिचुएशन बेटर हुई, इससे आप एग्री करते हैं?
हाँ, मैं पार्शियली एग्री करता हूँ, बिल्कुल एग्री करता हूँ, एग्री करता हूँ। और अच्छे काम को अच्छे अंदाज से अच्छाई के साथ लिया जाए और उसकी सीमा रहे। ये परसेप्शन नहीं जाना चाहिए कि ये किसी विशेष वर्ग के खिलाफ हो रहा है, न उस मुस्कुराहट से, न सवाल से, न सवाल के उस ख़ास किस्म के जवाब से। तो बहुत अच्छी बात है, सबके लिए होना चाहिए।
आपने बहुत अच्छी बात कही, बहुत अच्छी बात कही।
जी जी
पब्लिक में से सवाल ले सकते हैं। हाँ,
सर, जब राम मंदिर का शिलान्यास हुआ था तब आपका एक बयान था कि किसी भी देश या राष्ट्र के प्रधानमंत्री को किसी भी मंदिर या इबादत गाह की बुनियाद रखने नहीं जाना चाहिए। सर, आपने ऐसा क्यों कहा था? इस पर।
दोनों बातें आई थी, वो एक खबर थी जिसमें दोनों बातें थीं। मस्जिद का बुनियाद रखने जा रहे हैं, वो एक चलाई गई थी, सही हो या गलत हो, प्राइम मिनिस्टर जाएंगे उस मस्जिद का बुनियाद रखेंगे, वो जो पाँच एकड़ ज़मीन दी गई है, वो थी बात। और उसी ज़माने में ये बात भी चल रही थी। तो मेरा वो बयान असल में उस कॉन्टेक्स्ट में था, लेकिन मैं आज भी इस बात पर हूँ कि मेरे नेशन के किसी भी इस तरह के पद पर बैठे हुए आदमी को किसी भी तरह की रिलीजियस एक्टिविटीज़ में लीड नहीं करना चाहिए। ये मेरी आज भी राय है, उस कॉन्टेक्स्ट में नहीं बल्कि एक ये जनरल ओपिनियन है और मैं इस पर आज भी आपके बीच में मौजूद हूँ। वो बयान दूसरे कॉन्टेक्स्ट में था, लेकिन उसके बावजूद भी मैं ये बात कहता हूँ कि किसी भी रिलीजियस चीज़ को लीड हमारे मुल्क में नहीं हो, इस तरह इस तरह के पद पे बैठे हुए लोगों को नहीं करना चाहिए।
एक तो तो किसको ली, जैसे अब राम मंदिर का उद्घाटन हुआ,
देखिए, राम मंदिर के ऊपर अगर हम ज़्यादा जाएंगे ये चीज़ अच्छी नहीं होगी, ये फिर वही जोड़ने तोड़ने वाली बात से थोड़ा बाहर हो जाएगी। मेरा डोमेन नहीं है ये, इन्होंने सवाल कर लिया, मैंने इनका जवाब दे दिया है।
नहीं ये तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, इसमें ऊपर नीचे की कोई बात ही नहीं है।
हाँ ठीक है, ठीक है, वो फैसला भी कैसे आया है, किस तरह से आया है, इसके ऊपर पूरी बहस हो सकती है। उस जजमेंट में कितनी सारी बातें उन्होंने कही है ना, तो वो सब में जाएंगे तो वो खाम बदबू उठेगी, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसको यहीं रखिए और इस बात को बस मैं इसी हद तक रखना चाहता हूँ सर।
ठीक है, मैं आपके सेंटिमेंट की रिस्पेक्ट करता हूं।
शुक्रिया।
एक ब्रेक के रुकेंगे और ब्रेक के बाद मौलाना mahmood madani पर इल्जाम और सवाल आपका
सबके साथ हो रही है, अब लिंचिंग होगी, कोई दलित है, कोई ट्राइबल है, कोई मुसलमान है। अब मुसलमान का नंबर ज़्यादा है तो वो ज़्यादा तस्करा उसका हो जाता है, पर मैं तो नहीं कहता ये बात सिर्फ मुसलमान के साथ हो रहा है तो ये गलत है, सबके साथ हो रहा है, मुसलमान के साथ ज़्यादा हो रहा है।
Welcome back. aap ki adalat में आज हमारे मेहमान हैं मौलाना mahmood madani. aap ki adalat में अगला इल्जाम।
aap ki adalat में jamiat ulema-e-hind के प्रेसिडेंट मौलाना mahmood madani पर इल्जाम है कि ये जुर्म करने वालों का साथ देते हैं।
अब ये मेरा इल्जाम नहीं है, केंद्र सरकार में मंत्री हैं गिरिराज सिंह, उन्होंने कहा कि देवबंद आतंकवाद की गंगोत्री है और उन्होंने कहा कि हाफिज सईद समेत कई आतंकवादियों के तार देवबंद से जुड़े हैं।
उनको मुबारक हो, बहुत मुबारक हो।
और आपका भी मैंने बयान देखा कि ऐसे हजारों केस हैं जिनके खिलाफ यूएपीए लगा है, टेररिज्म का केस है, गिरफ्तार किया गया है, उन सब की कोर्ट्स में लड़ाई आप लड़ रहे हैं, वकालत कर रहे हैं।
वकालत करवाना और आदमी को सफाई देने का अधिकार तो हमारे इस सिस्टम ने दिया है। हम कहाँ से किसी की वकालत करने वाले, हम कौन हो गए? हम कुछ नहीं है किसी की वकालत करने वाले। ये तो हमारे संविधान ने दिया है, ये अधिकार तो संविधान ने दिया है। और अगर यहाँ तक है कि अगर किसी के पास वकील नहीं है तो खुद कोर्ट अपॉइंट करती है वकील, तो ये तो ये तो कुछ भी नहीं हो।
तो जिसके पास वकील नहीं है, चाहे वो टेररिस्ट हो, आप उसके लिए वकील अपॉइंट करेंगे,
नहीं, ये ये फैसला कि कौन टेररिस्ट है, ये फैसला लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज करेंगी या जुडिशरी करेगी। अब आप ऐसी हम 100 मिसालें देंगे जहां हम लोगों ने कोई केस नहीं लड़ा। आप क्रिमिनल्स की बात करते हैं, मैं बहुत ही कंट्रोवर्शियल बात कह रहा हूं यहां। अफजल गुरु फांसी दी गई, लेकिन out of turn, priority basis पे फांसी दी गई है। क्या मतलब है इसका?
लेकिन कोर्ट का आदेश से।
कोर्ट के आदेश से, लेकिन आउट ऑफ टर्न दी गई है, प्रायोरिटी बेसिस पे दी गई है। क्यों किया गया है? सबको दी जाती लाइन से, जितने लोग थे उसमें जब उसका नंबर आता उसको भी देते, जरूर देते आप। क्यों किया है? ये एक सवाल है। तो एक वर्ग विशेष को आपने कटघरे में खड़ा कर दिया है। यहां तो आपको सिर्फ
तो उस समय तो कम से कम नरेंद्र मोदी की सरकार नहीं थी,
किसी की भी हो, मैं सरकार की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं मैं कहाँ सरकार के का विरोध कर रहा हूं यहाँ।
आउट ऑफ टर्न तो सरकार।
मैं आउट ऑफ टर्न इसलिए कह, कोई भी करे, जो गलत है सो गलत है, इसीलिए सवाल मैंने उठाया। ये तो आपके सवाल से अलग है, मैं अपनी तरफ से ये सवाल उठा रहा हूँ। आपका सवाल ये है कि आप क्रिमिनल्स को, आतंकवादियों को सपोर्ट करते हैं, ठीक है ना? मैं यही कह रहा हूं।
जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं,
एक एक हजार लोगों के नाम आपको दे दूंगा जिनको हमने सपोर्ट नहीं किया, कभी नहीं किया। और ऐसी भी मिसालें हैं कि हमारे यहाँ आ, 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 लोगों ने अप्लाई किया, हमने उनको सपोर्ट नहीं किया, कभी नहीं कर सकते। किसी आतंकवादी को कभी सपोर्ट नहीं किया जाना चाहिए और जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। अगर अगर इस मुल्क में नहीं, दुनिया के किसी मुल्क में आतंकवादी सोच, आतंकवादी एटीट्यूड इसको पनपने की जगह दी जाएगी तो ये आ, मुल्क के साथ दुश्मनी है। जैसे जिन साहब का नाम ले रहे थे अभी गंगोत्री बताया है, वो खुद ही उसी गंगा में नहाए हुए हैं, आतंकवाद की गंगा में नहा के बैठे हुए हैं। उनको अधिकार नहीं है इस मुल्क की कैबिनेट में रहने का। अगर वो कोई ऐसा आदमी और इस तरह के एटीट्यूड का आदमी कैबिनेट में बैठा हुआ है तो मैं उस कैबिनेट के बारे में क्या सोचूंगा, मैं कहां अपने आप को खड़ा देखूंगा?
ठीक है, उन, उन्होंने तो नाम दिए, उन्होंने कहा मसूद अजहर, मुल्ला उमर, फजलुर रहमान, ये वो आतंकवादी हैं जो देश के दुश्मन हैं और ये देवबंदी थिंकिंग को सपोर्ट करने वाले लोग हैं, देवबंद को रेस्पेक्ट करने वाले लोग हैं।
इसीलिए मैं कहता हूं, इसीलिए मैं कहता हूं कि उनको बहुत मुबारक हो और ये हमारी कैबिनेट को भी बहुत मुबारक हो। बस और क्या कह सकता हूं, इससे ज़्यादा तो नहीं कह सकता।
वो आपसे कहेंगे आपको मुबारक हो, ऐसी बात है।
हाँ ठीक है, और क्या कहें, और क्या जवाब दूं?
पब्लिक में सवाल ले लेते हैं।
हर मुसलमान आतंकवादी नहीं है, पर हर आतंकवादी घटना के पीछे मुसलमान ही क्यों होता है? मेरा सिंपल सा सवाल है।
ये तो बड़ा पुराना और घिसा पिटा सवाल हो गया, इसका जवाब बहुत पहले बार बार दे चुके हैं हम। अभी रिसेंटली बस्तर में और पिछले एक साल का ही अगर आप निकाल के देख लें तो जितने इंसिडेंट्स हुए हैं और उसमें जितनी हमारे जवान शहीद हुए हैं, अगर उनका रेशो निकाल के देख लेंगे तो कोई मुसलमान की तरफ से किया जाने वाला इंसिडेंट, और अब मैं उसे हिंदू नहीं कहूँगा क्योंकि हिंदू कहूँगा तो फिर वो हिंदू मुसलमान बन जाएगा, सेवेंटी और थर्टी का रेशो भी नहीं मिलेगा आपको, उधर सेवेंटी परसेंट। आप वहाँ से आसाम से चलेंगे और पूरे मध्य भारत को देख लीजिए, सब जगह के उसको देख लीजिए। और एक और बात है, इसको धर्म की ऐनक से नहीं देखा जाना चाहिए। मसलन आप कश्मीर के इंसिडेंट्स को अगर आप धर्म की ऐनक से देखेंगे तो मुझे नहीं लगता कि आप इंसाफ करेंगे। बहुत बहुत नाइंसाफ़ी की बात होगी। धर्म नहीं है वो, वो धार्मिक इशू नहीं है, वो रीजनल इशू है, चाहे बस्तर वाला हो और चाहे बारामूला वाला हो, कहीं का भी।
मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि जो आतंकवादी होता है, जो किसी को मारता है, वो किसी मज़हब का नहीं हो सकता, ना हिंदू होता है, ना मुसलमान होता है, ना सिख होता है। यही आप कह रहे हैं।
ये ये तो, ये तो एक छोटी सी बात है। बड़ी बात ये है कि ये मामले लोकलाइज्ड होने चाहिए, न कि नेशनलाइज्ड हों, और न कि इसे किसी धर्म के साथ जोड़ा जाए। ख़ासतौर से मुसलमानों, ये भी वो जो ये ये सवाल करने की नौबत इसलिए आई कि ख़ास इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिया गया है।
अब ये एनवायरनमेंट क्रिएट किया गया ना, ये पूरी दुनिया में कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान में मुसलमान पर जुल्म हो रहे हैं, लिंचिंग हो रही है, मारा जा रहा है।
सर इस सर वो हो रही है ना, अब आप उस लिंचिंग के खिलाफ उस तरह बोलते नहीं हैं तो प्रॉब्लम खड़ी हो गई। उस लिंचिंग के खिलाफ बोला जाना चाहिए ना, वो भी आतंकवाद है।
बिल्कुल,
मैं मैं माफ़ी चाहूँगा आपसे ये कहने के लिए कि वो भी आतंकवाद है। उस आतंकवाद को रोकने के लिए भी हमको ज़ीरो टॉलरेंस के साथ लड़ाई लड़नी चाहिए, उस कन्विक्शन के साथ लड़ाई लड़नी चाहिए। हम ये होने नहीं देंगे, न ये होने देंगे न ये होने देंगे। वो कन्विक्शन नहीं है, न मीडिया के पास है, न सरकारों के पास है, न लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के पास है।
लेकिन ऐसा तो नहीं है ना कि सिर्फ मुसलमानों की लिंचिंग होती है। जैसे आपने कहा कि जो आतंकवादी हैं वो हिंदू भी होते हैं, उनका तो एक बड़ी लंबी फहरिस्त है।
किसी के साथ किसी के साथ भी हो सकती है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। भाई मैं मुसलमानों की बात ही नहीं कर रहा हूं सर, मेरी एक आदत है माफ़ी के साथ, मैं मुसलमानों की बात, जब हम जब हम इस मुल्क में रहते हैं तो मुल्क की बात कर रहे हैं, मुसलमानों की बात नहीं कर रहे हैं।
तो मैंने आपसे कभी सुना नहीं।
बहुत नॉनसेंस है ये, बहुत नॉनसेंस है कि मैं मुसलमानों की बात करने लगूं। हाँ, मुसलमानों के इश्यूज भी आते हैं। एक बात आप अच्छी तरह समझ लीजिए, मैं और जमीयत के बारे में भी कहता हूँ, jamiat ulema-e-hind मुसलमानों की ऑर्गेनाइजेशन नहीं होनी चाहिए, ये मुल्क की ऑर्गेनाइजेशन है। और अगर हम मुल्क के बारे में सोच करके चीज़ों को नहीं करेंगे तो हमारा दुर्भाग्य होगा, ये बदकिस्मती होगी। तो हम अगर जमीयत उलमा हिंद में बैठे हुए हैं तो हम मुल्क के लिए बैठे हुए हैं।
नहीं, जब आप मान रहे हैं कि लिंचिंग हर तरफ होती है, तो जब आप जुल्म की बात करते हैं तो आप ये तो नहीं कहते कि हिंदुओं पर भी जुल्म हो रहा है।
भाई सबके साथ हो रही है, अब लिंचिंग होगी, कोई दलित है, कोई ट्राइबल है, कोई मुसलमान है। अब मुसलमान का नंबर ज़्यादा है तो वो ज़्यादा तस्करा उसका हो जाता है। पर मैं तो नहीं कहता ये बात कि मुसलमानों के साथ ऐसा हो रहा है, सिर्फ मुसलमानों के साथ ऐसा हो रहा है, ये गलत है ये बात। अगर कोई भी कहे सिर्फ मुसलमान के साथ हो रहा है तो ये गलत है, सबके साथ हो रहा है, मुसलमान के साथ ज़्यादा हो रहा है। और सर उसमें आपको बहुत बड़ा किरदार अदा करना है, आपको लीड लेनी है। मैं आपसे ये उम्मीद करता हूँ, आप इस मुल्क को बचाने के लिए, बढ़ाने के लिए और कोने में बिठाई गई कम्युनिटी के लिए आपको योद्धा बन के आगे आना चाहिए। आप जैसे लोगों से बहुत उम्मीदें हैं। सॉरी, मुझे ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, मौका नहीं है, लेकिन
मुझे, मैं आपको नहीं, मेरा आपसे ये वादा है कि इस काम में मैं कभी पीछे नहीं हटूंगा।
हम, हम, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं।
aap ki adalat में हम मुकदमा चला रहे हैं maulana mahmood madani पर। अब वक्त है एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद सुनेंगे आज के जज का फैसला।
वेलकम बैक aap ki adalat में आज हमने सवाल पूछे मौलाना mahmood madani से। अब वक्त है aap ki adalat में आज के जज जस्टिस जकीउल्लाह खां के फैसले का।
इस अदालत में मौलाना mahmood madani पर जो आरोप लगाए गए थे उसका उन्होंने बखूबी मुकाबला किया और उन्होंने ऐसे ऐसे तथ्य रखे, ऐसे फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस रखी जिससे वो मीट आउट हो सकें। मौलाना ने अपने जो, जो ख्यालात के इजहार किया है वो बहुत ही माकूल और बहुत ही वो और अपने हिसाब से उन्होंने बताया कि मुसलमानों में तरक्की याफ्ता लोग हैं और तरक्की होना चाहिए। जहाँ तक कि बहु विवाह जैसे मल्टीपल मैरिजेस का है उसके बारे में बताया कि शायद ही कोई ऐसा हो जो मल्टीपल मैरिज करे या सरकमस्टांस के हिसाब से। इस तरह मेरे विचार में मौलाना के ऊपर कोई आरोप नहीं बनते और वो बरी होने लायक हैं और उनके खिलाफ कोई आरोप साबित नहीं होते, इसलिए उनको बरी किया जाता है।
इस उम्मीद और यकीन के साथ कि मौलाना mahmood madani इसी तरह से समाज में भाईचारे के लिए काम करते रहेंगे, मुल्क की तरक्की के लिए अपना योगदान देते रहेंगे। आज का मुकदमा यहीं ख़त्म करते हैं। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते एक नई शख्सियत के साथ। Thank you.